नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे channel the mirror of truth पे। और इस वीडियो में हम बात करेंगे pathogenesis of pox virus के बारे में। Poxvirus किस प्रकार की बीमारियां पैदा करता है, किस प्रकार से कोई व्यक्ति इस virus से प्रभावित होता है, ये सारी बातें इस वीडियो में हम बात करेंगे। बात करें तो आफ्टर बीइंग इनहेल्ड, जब यह virus आपके शरीर में जाता है तो जो स्मॉल poxvirus होता है ये रेप्लिकेट करता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, जैसे कि ट्रैकिया में, फेरेंक्स में, लेरेंक्स में, और फिर ये लिम्फेटिक सिस्टम के सहारे पूरे शरीर में फैल जाता है और कई बार वायरेमिक हो जाता है, ये ब्लड के अंदर भी मिक्स हो जाता है। इंटरनल और डर्मल टिश्यू जो हैं वो इससे ज़्यादा प्रभावित होते हैं शुरुआत में, फिर वायरीमिया यानी ब्लड के अंदर चला जाता है और शरीर पे pox बनने शुरू हो जाते हैं। मोलस्कम कंटाजिसम जो है ये अदर Poxvirus होता है जो direct contact with the lesion, अगर किसी को chickenpox है तो उसके pox के संपर्क से होता है। स्मॉल pox और मोलस्कम कॉन्टाजिसम जो हैं ये ह्यूमन virus हैं, इंसानों को बीमारी पैदा करते हैं। इनके नेचुरल होस्ट जो हैं वो अदर Poxvirus की अगर हम बात करें तो ह्यूमन और जो वर्टिब्रेट्स होते हैं जैसे कि काऊ, सीप और गोट्स, ये जो हैं ये नेचुरल होस्ट हैं दूसरे वायरसेस के लिए, लेकिन मोलस्कम कॉन्टाजिसम और स्मॉल Poxvirus के लिए जो होस्ट है वो ह्यूमन है। Virus infect human only through accidental और ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर, यानी यह virus जो है इंसानों को एक्सीडेंटली संपर्क में आ जाता है या ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर यानी किसी ऐसी जगह पे आप काम करते हो जहाँ पे इस प्रकार के virus के संपर्क होने का चांसेस ज़्यादा होता है, वहाँ से यह virus अक्वायर होता है। बात करें स्मॉल pox के कंट्रोल और इरेडिकेशन के लिए तो वैक्सीन उपलब्ध है। एडवर्ड जेनर ने इसके खिलाफ वैक्सीन बनाया था, जिस वैक्सीन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। All had recalled earlier cowpox function इसको कहा जाता है। तो ये काउपॉक्स इन्फेक्शन पहले होता था और इसी के अगेंस्ट जो एडवर्ड जेनर है उन्होंने वैक्सीन बनाया था। तो वैक्सीन का इस्तेमाल करके हम अपने आप को इस प्रकार की बीमारियों से बचा सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने भी कहा है कि स्मॉल pox इरेडिकेशन प्रोग्राम है जो 1967 में लॉन्च किया गया। इस प्रोग्राम के तहत लोगों को जागरूक किया जाता है स्मॉल pox और chickenpox के खिलाफ, और लोगों में वैक्सीनेशन को लेकर के जागरूकता फैलाई जाती है, बढ़ावा दिया जाता है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन कराएं और अपने आप को इस प्रकार की संक्रामक बीमारी से बचा सकें। साथ ही साथ इस बीमारी में साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखना होता है, क्योंकि कई बार साफ़ सफाई न होने के कारण यह बीमारी और तेज़ी से फैलती है। रेस्पिरेटरी रूट के सहारे इसका ट्रांसमिशन होता है। इस बीमारी का इंक्यूबेशन पीरियड 10 से 14 दिनों का होता है। 7 दिनों के बाद इंसान के शरीर के ऊपर कभी-कभार जो pox बनने हैं वो शुरू हो जाते हैं और कई बार नहीं भी बनते हैं।
यहाँ पे इम्यूनाइजेशन कॉन्टामिनेंट स्ट्रेटजी जो है वो देखा जाता है कि अगर आप इम्यूनाइजेशन कराएंगे तो इस तरह की बीमारी को हम इरेडिकेट कर सकते हैं। इसके लक्षण में बुखार होता है, शरीर में मरोड़ होती है, मैक्यूल्स, पेप्यूल्स और पॉस्ट्यूल्स जो हैं वो स्किन के ऊपर बन जाते हैं जो pox का रूप ले लेते हैं। तो ये प्रमुख लक्षण है। इस प्रकार के क्लिनिकल प्रोग्रेशन होता है day wise, day two, three, four, five, six, seven, ten, fifteen और ट्वेंटी फाइव, इस तरीके के pox शरीर पे बनते हैं। कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए।